डीपीएस ना विवाद वच्चे विद्यार्थियों ने वालियों हवे मुश्केली मा मुका छे अने स्कूल शरू करवा करी रहा छे मांग त्यारे वालियों हवे राजेपाल ने मरवा ने शाड़ा मुद्धे रजुआत करी राज़ेपाल साथे मुलाकाद बाद वालियो सची वाले जहशन बाद मां मुख्यप्रधान रूपाणी ने रजुवात करें डीपीएस ने सरकार हस्तक लएने शरू करवा मांग करा माया हुशे साथे जे विद्यार्थियोंनों भावी नबगडे ते माटे सरकार विचारना करें ते भी अपिल वालियो हवे मुख्यप्रधान ने करवाना छे विद्यार्थियोंनों भणतर न बखड़े मिडियाना सवालों न जाब सामें हितेश पूरिये कहूं कि आमें जाब आपान इस्थिती बाना थी तो नकली दस्तावेजोंने लेनी ते मिन कहूं कि मनें आम मुद्दे कहीं खबर न थी हूं भी हचार तीर थी आचर तरीके फरजपर छूं तो नित्यानन्ना सवालों पर हितेश पूरिये कहूं कि हूं नित्यानन्ने न थी जान दो जैसे स्कूल को डिफिलेट किया गया था सिरफ स्कूल के पास एक एनुसी का जो प्रॉलम था वह उसके लिए हम अलरडी वर्क कर रहे हैं एनुसी के लिए लेकिन जैसे सड़नली डिसेफिलेट कर दिया गया स्कूल को मिड सेशन में अभी ये मन्त अफ दिसेंबर है ऐसे में बच्चे जाएंगे कहां स्पेशली क्लास 1-8 के बच्चे हैं जो वो कहां पढ़ेंगे 9-11 के लिए बोला गया है अलग स्कूल में शिफ्ट करते हैं तो वो जाएंगे कहां और 10-12 के बच्चे का तो बोल का एक्जाम है उनकी प्रोपेक्शन कैसी होगी इस चीज के लिए अगर स्कूल के पास एक कमी है कि हमारे पास अगर NOC नहीं है तो उसके लिए हम एक टाइम दिया जाए कहीं भी अगर आप देखो कि जो एक जस्टिस क्या होता है कि दूसरे वेक्टिक को भी टाइम दिया जाता है उसको अपना पक्ष रखने का तो अगर हमें एट लिस्ट तीन महीने के लिए समय मिल जाए कि स्कूल अपनी ये सारे डॉक्मेंट्स पूरे करें हम पूरा करेंगे उसको लेकिन तब तक के लिए जो बच्चे हैं ये जो मेरे बच्चे जो बच्चारे बाहर बैटे हुए उनकी स्टडी सफर ना करे तो मेरा रिक्वेस्ट यह है कि हमको यह स्कूल कल से स्टार्ट करने दिया जाए ये स्कूल मेनेजमेंट को पीरे 12 साल से स्कूल चल रहा है और 12 साल से स्कूल के पास NOC नहीं है उस समय कुछ ऐसा भी CBC का रूल आया था 2013-16 के बीच में कि NOC की रिक्वाइमेंट नहीं थी तो स्कूल ने उसके लिए अपलाई ही नहीं किया और अभी अचानक अगर बीच में डिस अफिलेट होता है तो हम किस कंडिशन में मतलब हम ऐसी चगा पहुँच गया है कुछ जवाब देने के स्तिती में नहीं है